तस्वीर बदलनी चाहिए ना, काम कर रहे हैं, रिजल्ट आ नहीं रहा है।
नहीं नहीं, देखिए आलोक जी, अभी समझेंगे कि उद्योग तो एक दिन में हम नहीं ला सकते।
बिहार है तैयार।
निश्चित तौर पर बिहार है तैयार और हमारी ये कोशिश है आलोक जी, ये आप समझें कि अगर हमने ये कोशिश ढंग से की और इसको लगातार हमने मेंटेन रखा तो बिहार में एक नए औद्योगिक युग के प्रारंभ होने से उसको कोई नहीं रोक सकता।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। रात के आठ बज चुके हैं और इस वक्त हम मौजूद हैं पटना सचिवालय में। देखिए विकास भवन, जहां पर कई विभागों के मंत्रियों का कार्यालय है, कई विभागों के जो अधिकारी हैं, वरिष्ठ अधिकारी हैं, वो बैठते हैं। अमूमन लगभग छः सात बजे के बाद सभी कार्यालय जो हैं बंद हो जाते हैं, लेकिन बिहार सरकार के उद्योग मंत्री Nitish Mishra इस वक्त तक यहाँ बैठे हुए हैं। देखिए, बिहार के उद्योग की हम बात करें तो बिहार के उद्योग को लेकर अक्सर मजाक हो जाता है, क्योंकि कहा जाता है कि बिहार में कल कारखाने कहाँ हैं, कहाँ तस्वीर बदली। Nitish Kumar के इतने साल के शासन के बाद भी बिहार की तस्वीर नहीं बदली है। कल कारखाने कुछ एक खुले हैं, लेकिन अभी भी बहुत तस्वीर बदलनी बाकी है। तो क्या देर रात तक काम कर रहे Nitish Mishra भी बिहार के लिए कुछ नया सोच रहे हैं? रात के आठ बज चुके हैं। अमूमन अगर हम अंदर की तस्वीर आपको दिखाएंगे तो ज़्यादातर विभाग बंद हो चुके हैं, उनके अधिकारी कर्मचारी घर को लौट चुके हैं, क्योंकि उनका टाइम भी खत्म हो चुका है अगर नियमता देखें तो। लेकिन मंत्री Nitish Mishra अभी भी काम कर रहे हैं, क्या प्लानिंग है? तो उद्योग विभाग के अंदर हम आप पहुँचे हो। देखिए यहाँ पर अभी भी शाम का समय है, लगभग आठ बजकर पाँच मिनट हुए हैं और तमाम जितने कर्मचारी हैं वो अपना अभी भी काम कर रहे हैं, यानी कि ये विभाग अभी भी चल रहा है। रात का समय है। अन्य तमाम विभागों की तस्वीरें आपको दिखा रहे होंगे जहां पर अंधेरा पसरा हुआ है, सन्नाटा छाया हुआ है, क्योंकि वहां के कर्मचारी भी लौट चुके हैं, अधिकारी भी लौट चुके हैं। लेकिन उद्योग विभाग में ऐसी क्या खास बात है कि रात को भी यहाँ काम चल रहा है। क्या काम चल रहा है? आगंतुक जो हैं वो भी कुछ वेटिंग रूम में आकर के बैठे हुए हैं, इंतज़ार कर रहे हैं। फाइलों का काम जो है वो अभी भी चल ही रहा है, एंट्री हो रही है और तमाम इतने लोग हैं जो मिलने वाले हैं, क्योंकि मंत्री अभी खुद यहाँ बैठे हुए हैं, काम चल रहा है, अंदर मीटिंग चल रही है। क्या कुछ हो रहा है? उद्योग विभाग को लेकर तो काफ़ी मजाक उड़ाया जाता है, लेकिन उद्योग में क्या सच में कुछ काम हो रहा है? क्या काम हो रहा है, ज़रा जानते हैं। हमारे साथ उद्योग विभाग के मंत्री Nitish Mishra हैं और घड़ी में साढ़े आठ बज चुके हैं। बीस पच्चीस मिनट मुझे भी इंतजार करना पड़ा। है क्या काम चल रहा है आपके यहाँ?
नहीं नहीं, उसके लिए सॉरी है, थोड़ी एक बैठक थी विभाग की। दरअसल आप अवगत होंगे कि बिहार बिजनेस कनेक्ट हम लोग का बहुत बड़ा एक इन्वेस्टर समिट होने जा रहा है पटना में उन्नीस बीस दिसंबर को। तो उसको लेके ये जो उसकी जो तैयारी है उसमें लगातार बहुत सारा, क्योंकि एक बहुत बड़ा प्रयास हो रहा है उद्योग विभाग का और बिहार सरकार का, क्योंकि सिर्फ उद्योग विभाग ही नहीं अन्य विभाग भी जहां पर निवेश की संभावना है, अपॉर्चुनिटीज़ हैं, तो ये इन्वेस्ट बिहार का कार्यक्रम है।
Nitish Mishra जी, हम उस बिहार की बात कर रहे हैं जो उद्योग को लेकर ही शुरू से बदनाम रहा है। ठीक है, पहले के कालखंड में क्या हुआ वो हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन अब आपको जिम्मेदारी मिली है, क्या तस्वीरें बदलेंगी, हम ये जानने आए हैं।
नहीं ठीक है, काम आप कर रहे हैं वो दिख रहा है, विभाग भी काम कर रहा है, मैंने विभाग में भी देखा नीचे जो सेकंड फ्लोर है वहाँ पर भी काम अभी चल रहा है, लेकिन इससे तस्वीर बदलनी चाहिए ना, काम कर रहे हैं रिजल्ट आ नहीं रहा है।
नहीं देखिए, नहीं नहीं देखिए आलोक जी, आप भी समझेंगे कि उद्योग तो एक दिन में हम नहीं ला सकते।
हम्म,
आ, हम एक बहुत बेहतर माहौल बन रहा है और आप देखेंगे कि लगातार हम लोग के प्रयास से जो विभाग ने, हमारे उद्योग विभाग की टीम ने, हमारे सचिव और सभी सभी हमारे पदाधिकारियों ने एक नए बिहार की तस्वीर लोगों के सामने लाने का हमने प्रयास किया है।
हम्म,
और अगर हम ये कहते हैं कि अब लोग बिहार के बारे में चर्चा करने लगे हैं और सकारात्मक चर्चा हो रही है, तो वो कहना भी अतिशयोक्ति नहीं है।
हम्म, हम्म,
आप निवेश करते हैं, बहुत सारे उसके फैक्टर्स होते हैं, लेकिन हमारा काम है प्रयास करना और परिणाम आ भी रहे हैं।
हम्म,
अगर आप देखेंगे तो इस वित्तीय वर्ष में ही बहुत सारे प्रस्ताव की हम लोगों ने स्वीकृति दी है, बहुत सारे नए काम शुरू भी हो रहे हैं और हम लोग ये माहौल बनाएंगे, प्रयास करेंगे, हमारी नीतियाँ अच्छी रहेंगी, क्योंकि बिहार में आज माहौल भी अच्छा हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर है हमारा।
हम्म।
तो अब निवेशक जो कोई पूर्वी भारत में नए उद्यम को लगाना चाह रहा है या एक्सपैंड करना चाह रहा है, तो उनको हम यही आग्रह करते हैं कि आप बिहार को भी कंसिडर कीजिए।
बिहार है तैयार।
निश्चित तौर पर बिहार है तैयार और हमारी ये कोशिश है आलोक जी, ये आप समझें कि अगर हमने ये कोशिश ढंग से की और इसको लगातार हमने मेंटेन रखा तो बिहार में एक नए औद्योगिक युग के प्रारंभ होने से उसको कोई नहीं रोक सकता है।
अच्छा, इस बिहार इन्वेस्टर्स मीट में कौन-कौन से लोग आ रहे हैं, किन्हें किन्हें निमंत्रण भेजा रहा है, न्योता किन्हें किन्हें दे रहे हैं?
देखिए, एक तो एक इसमें रजिस्ट्रेशन की एक ऑनलाइन प्रक्रिया भी थी कि जो लोग चाहते हैं तो उनका एक बेसिक प्रोफाइल इंफॉर्मेशन हम मांग रहे हैं, तो उससे वो भेज रहे हैं। फिर विभाग उसमें कॉल ले रहा है अपना उसको कि हमको जो डिफरेंट कैटेगरीज़ में या कैसे बुलाना है, क्या करना है, क्या उनका प्रोफाइल है उस लिहाज से। और बहुत जगह हम व्यक्तिगत पत्र भी भेज रहे हैं, बड़े निवेशकों से हम फ़ोन पर बात भी कर रहे हैं, उनको हम आग्रह भी कर रहे हैं। तो कोशिश हमसे जितना हो सकता है विभाग से हम लोग कर रहे हैं। और सबसे प्रसन्नता का विषय है कि सभी विभाग का सहयोग मिल रहा है, सिर्फ उद्योग का ही नहीं, ऊर्जा विभाग का सहयोग है, आईटी डिपार्टमेंट का है, टूरिज़्म का है। तो उस ढंग से आप देखेंगे तो बिहार में जहाँ भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, तो एक जो मैंने कहा ना कि ये इन्वेस्ट बिहार, मतलब बिहार एक डेस्टिनेशन के तौर पर आए, क्योंकि ये बात वास्तविकता है कि जब उद्योग की चर्चा होती थी तो बिहार के बारे में कोई बात नहीं करता था।
मैं कहा ना उस कालखंड को, हाँ।
हाँ एकदम। लेकिन अब ये ज़रूर है कि अब बिहार में इंडस्ट्रीज़ आ रही हैं, अच्छे इंडस्ट्रीज़ आ रहे हैं, बिग टिकट इन्वेस्टमेंट जिसको कहते हैं, बड़े निवेश भी हो रहे हैं, साथ ही जो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज हैं आ, वो भी काफ़ी हमारा बढ़ रहा है।
तो हम क्या इस बात को लेकर निश्चिंत रहें कि चुनाव से पहले, क्योंकि देखिए चुनाव एक पैमाना होता है, उस वक्त लोगों को वोट देना होता है, वो एक रिजल्ट का समय होता है, उससे पहले तस्वीरें कुछ बदल कर दिखाएंगे Nitish Mishra?
जी देखिए, हम जो काम कर रहे हैं, आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने मुझ पर भरोसा किया है, हम चुनाव तो अभी सोच ही नहीं रहे। हम मेरे जिम्मे अभी काम है और मैं देख रहा हूँ समय है और हम पूरी अपनी क्षमता के साथ हम काम कर रहे हैं।
इस समय तो खूब जाना ही आप ले रहे हैं, आठ साढ़े आठ हो गया।
<laughs> नहीं नहीं।
बाकी मैं जिस भवन में बैठा हूँ, नहीं मैं देख कर आ रहा हूँ, वहाँ तो वहाँ तो लोग नहीं हैं उतने।
नहीं, वो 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 ठीक है, लेकिन देखिए सबसे बड़ी बात है क्योंकि मैं समझ रहा हूँ एक विजन के साथ, एक रोड मैप के साथ मैं काम कर रहा हूँ और जनता के सामने है। आ, सोशल मीडिया आज और आप लोग के भी माध्यम से लोगों के पास तमाम जानकारियाँ हैं। चुनाव तो हर एक पाँच वर्ष पे आना ही है और बिहार की जनता जनता तो बहुत सजग है, समझदार है, अपने मत का प्रयोग सही ढंग से वो करती है। लेकिन अभी हमारे पास समय है और अभी केंद्र सरकार के सहयोग से और राज्य सरकार के प्रयास से एक बेहतर वातावरण, बिहार में एक अच्छा माहौल बने, निवेश आए, बिहार की आर्थिक प्रगति हो, युवाओं को रोज़गार मिले, उस दिशा में हम काम कर रहे हैं और उसके परिणाम भी आ रहे हैं, तो काम करने की इच्छा भी और होती जा रही है। अगर आप मेहनत कर रहे हैं, अगर आप प्रयास कर रहे हैं और उसका आउटकम आ रहा है, रिजल्ट आ रहा है, तो आपका भी मोटिवेशन बढ़ता है। तो हम लोग सब मिलके, कौन नहीं चाहेगा कि बिहार की आर्थिक प्रगति हो, बिहार विकसित हो, तो हम लोग काम कर रहे हैं, बाकी ईश्वर हैं।
काम कर रहे हैं, मेहनत करेंगे।
निश्चित तौर पर पूरे संकल्प के साथ कर रहे हैं और पूरी अपनी क्षमता के साथ, to best of my ability, एक मौका मिला है कि अपने राज्य के लिए, बिहार के लिए कुछ बेहतर करें, अपने लोगों के लिए करें, तो पूरी कोशिश मैं कर रहा हूँ। और सिर्फ मैं नहीं, मुझको प्रसन्नता है कि उद्योग विभाग में हमारी जो पूरी टीम है, पूरी टीम एक साथ मिलके हम लोग बिहार के लिए बेहतर कुछ कर सकें, उस जज्बे और उस जुनून के साथ काम कर रहे हैं।
एक पर्सनल सवाल पूछ लेता हूँ चलते चलते, क्योंकि इंटरव्यू खत्म ही हो रहा है। आ, घर में आपकी जो होम मिनिस्ट्री है श्रीमती जी, वो गुस्सा नहीं होती है कि रात को आते हैं, मतलब सब ठीक है?
<laughs> नहीं नहीं, देखिए देखिए एक
<laughs> आप नेता हैं तो फैमिली को भी टाइम देना पड़ेगा, तो आपकी होम मिनिस्ट्री ठीक चल रही है घर वाली?
नहीं नहीं, देखिए सबसे बड़ी बात क्या है ना, आलोक जी, अब तो आप भी समझेंगे जल्दी इस बात को, आ, लेकिन ये मुझको खुशी इस बात की है कि इस जवाबदेही को पूरी फैमिली समझ रही है और वो जब आपका परिवार भी उस ढंग से समझता है कि आपके जिम्मे बहुत बड़ा काम है और एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी आपको मिला अपने स्टेट के लिए करने के लिए, तो सबों का सहयोग मिलता है।
मतलब सपोर्टिव वाइफ भी है और चिल्ड्रंस भी हैं, बच्चे भी।
चाहे बच्चों भी, बच्चे भी समझते हैं इस बात को, पत्नी भी समझती हैं इस बात को, और मुझको लगता है कि उस ढंग से अगर आपका पूरा परिवार अगर आप समझ रहा है कि नहीं भाई आपके ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और आप उस जिम्मेदारी का निर्वहन कर रहे हैं, तो मुझको लगता है कि उसमें सब वो लोग भी खुशी होते हैं कि अगर आप अच्छा कर रहे हैं और अपने स्टेट के लिए, अपने लोगों के लिए कुछ करें तो
अच्छा लगता है जब परिवार साथ हो तो अच्छा लगता है, मनोबल बढ़ता है और काम करने की ऊर्जा और बढ़ती है। बहुत शुक्रिया Nitish Mishra जी हमारे साथ थे। क्या कुछ आगे का विजन है और एक बड़ा इन्वेस्टर्स मीट हो रहा है पटना में, उसकी तस्वीरें आपको दिखाएंगे। तो देर रात तक विभाग में क्या तैयारी हो रही है उससे ज़रूर हमने आपको अवगत कराया है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। घड़ी में पौने नौ बज चुके हैं। अब इसके बाद पता नहीं आपकी क्या मीटिंग है, लेकिन मैं जा रहा हूँ, मुझे मेरे घर जाना है। बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।